Hello everyone, welcome back to Asbiology. तो आज के वीडियो के अंदर अपन इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में बात करेंगे और वो टॉपिक है NEET 2022 की काउंसलिंग का जो शेड्यूल है ऑल इंडिया कोटा का प्लस स्टेट का, वो रिलीज हो चुका है। वहाँ पर एमसीसी ने इसके ऊपर नोटिस दे दिया है कि यहाँ पर ये शेड्यूल जो है स्टार्ट हो चुका है और क्या शेड्यूल होने वाला है, कब से स्टार्ट होने वाला है, क्या-क्या प्रोसेस रहेगी, first round, second round, mop up round, हर राउंड की मैं आपको इन्फॉर्मेशन दूंगा। इसके अंदर डिटेल से मैं बताऊंगा कि चॉइस फिलिंग कब होने वाली है, क्या नहीं होने वाला है। लेकिन उससे पहले अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को प्लीज़ से सब्सक्राइब कर लो, प्लस बेल आइकन को प्रेस कर दो ताकि हर एक इन्फॉर्मेशन मैं आपको बता पाऊँ। और Biology को भी टिप्स एंड ट्रिक्स के साथ पढ़ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर से रख लेना। तो चलो स्टार्ट करते हैं आज अपन काउंसलिंग का शेड्यूल के बारे में। तो सबसे पहले अपन स्टार्ट करेंगे फर्स्ट राउंड की काउंसलिंग कब से स्टार्ट हो रही है। तो फर्स्ट राउंड के जो रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो रहे हैं वो इलेवंथ ऑफ अक्टूबर से स्टार्ट होकर सेवनटीन्थ ऑफ अक्टूबर तक चलेंगे। तो इतनी तारीख तक आप यहाँ पर रजिस्ट्रेशन करवा सकते हो, इलेवंथ ऑफ अक्टूबर से सत्रह अक्टूबर तक। टाइम है ग्यारह बजे तक, सत्रह अक्टूबर के ग्यारह बजे तक आप अप्लाई कर सकते हो। पेमेंट जो है तीन बजे तक कर सकते हो आप सत्रह अक्टूबर तक, यानी कि पेमेंट के लिए चार घंटे एक्स्ट्रा से दिए गए हैं, तो इसका भी आप ध्यान रख सकते हो। बाकी जो आपको सारी डिटेल, डिटेल जो है आपको आर्टिकल में ऊपर दिख भी रही होगी, आप आराम से उसको पॉज करके देख भी सकते हो। लेकिन अगर आप नहीं देखना चाहते तो मैं आपको बता ही रहा हूँ, तो उसके अकॉर्डिंग आप देख लेना, ठीक है। तो चॉइस फिलिंग जो इसकी फर्स्ट राउंड की होगी वो फोर्टीन अक्टूबर से लेके एटीन अक्टूबर तक चलेगी। यहाँ पर चॉइस फिलिंग का मतलब है कि आप कॉलेज जो जिस जिस कॉलेज में एडमिशन लेना चाहते हो वो, वो आप उसको टिक कर सकते हो, ठीक है। इसका टाइम रहेगा अट्ठारह अक्टूबर तक ग्यारह बज के पचपन मिनट तक रात को ये टाइम रहेगा। और चॉइस को लॉक आप कर सकते हो अठारह अक्टूबर को तीन बजे से लेके पाँच पचपन तक, यानी कि चॉइस फिलिंग को लॉक करना, यानी कि एक तो टेंटेटिव अपन चॉइस फिल करते हैं, लेकिन उसके बाद उसको अगर सील नहीं करते हैं अपन तो वो ऑटोमेटिक सील हो जाएगी, यानी कि ऑटोमेटिक लॉक हो जाएगी अगर आप इसको चॉइस को लॉक नहीं करते हो तो। अगर यानी कि जो जो कॉलेज आपने सेलेक्ट करी है, अगर आप उसमें से किसी कॉलेज को रिमूव करना चाहो तो वो कर सकते हो, अदरवाइज, अदरवाइज वो ऑटोमेटिक तीन बजे से लेके ग्यारह पचपन तक उसको चेंज कर सकते हो, वरना वो ग्यारह बज के पचपन मिनट के बाद में ऑटोमेटिक लॉक हो जाएगी, ठीक है। तो ये थी इन्फॉर्मेशन। जो भी आपने चॉइस फिलिंग करी है उसका नोटिफिकेशन जो है सेवनटीन टू एटीन अक्टूबर तक मिल जाएगा। प्लस सीट जो अटैचमेंट जब हो जाएगी वह है नाइनटीन से ट्वेंटी अक्टूबर तक हो जाएगी और इसका जो रिजल्ट है वो ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ अक्टूबर को रिलीज कर दिया जाएगा। जो भी आपने चॉइस फिलिंग करी है, रजिस्ट्रेशन करवाया है, उसका जो रिजल्ट है वो ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ अक्टूबर को हो जाएगा और आपको रिपोर्टिंग करनी है ट्वेंटी सेकेंड ऑफ अक्टूबर से लेकर ट्वेंटी एट्थ ऑफ अक्टूबर के बीच में, यानी कि कॉलेज में आपको जाना है और वहाँ पर आपके जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन वगैरह सब कुछ वहाँ पर होगा एकदम लाइव के अंदर, ठीक है। तो वो डेट है बाईस से लेकर अट्ठाईस ऑफ अक्टूबर तक, तब तक यहाँ पर फर्स्ट राउंड चलेगा, ठीक है। बात करते हैं सेकंड राउंड की। सेकंड राउंड है वो चलेगा सेकेंड राउंड के जो काउंसलिंग है वो चलेगी सेवन नवंबर से लेके, सॉरी सेकेंड ऑफ नवंबर से लेके सेवन्थ नवंबर तक वो चलेगी ये सेकेंड राउंड की काउंसलिंग, जो कि टाइम है सात नवंबर को ग्यारह बजे तक सुबह तक यहाँ पर आप रजिस्ट्रेशन करवा सकते हो। चॉइस फिलिंग और लॉक कर सकते हो आप तीन से लेके आठ नवंबर के बीच में, टाइम रहेगा ग्यारह बज के पचपन मिनट। और verification of internal candidates और by the university and institute, यानी कि इंस्टीट्यूट के द्वारा आपके जो डॉक्यूमेंट्स वगैरह वो वेरीफाई होंगे ऑनलाइन, वो सात से लेके आठ नवंबर तक होंगे। और आपको जो सीट अलॉटमेंट हो जाएगी वो नाइन्थ से नाइन्थ और टेंथ नवंबर को हो जाएगी। यहाँ पर आपको नोटिफिकेशन मिल जाता है। और जब आप और रिजल्ट जो है नेक्स्ट डे आएगा, यानी कि ग्यारह नवंबर को आपका रिजल्ट आएगा, प्लस आपको रिपोर्टिंग करनी है बारह से लेके तेरह नवंबर तक। इन दो दिन का टाइम आपको दिया है, इसमें आप रिपोर्टिंग आराम से कॉलेज के अंदर जाके कर सकते हो। बात करते हैं मॉपअप राउंड की। थर्ड राउंड मॉपअप राउंड होगा जो कि स्टार्ट होगा ट्वेंटी थर्ड ऑफ नवंबर से लेके ट्वेंटी एट्थ ऑफ नवंबर तक चलेगा, यानी कि तेईस नवंबर से तेईस नवंबर तक इसका रजिस्ट्रेशन करवा सकते हो ग्यारह बजे तक सुबह। टाइम सबका यही रहेगा, ग्यारह बजे तक रहेगा लास्ट टाइम। पेमेंट आप कर सकते हो अट्ठाईस नवंबर तक तीन बजे तक के लिए आपको चार घंटे एक्स्ट्रा दिए गए हैं, यानी कि तीन बजे तक अट्ठाईस नवंबर तक, अट्ठाईस नवंबर को तीन बजे तक आप पेमेंट कर सकते हो मॉपअप राउंड का। ठीक है, चॉइस फिलिंग एंड लॉकिंग जो होगी चौबीस से लेकर उनतीस नवंबर तक हो सकती है ग्यारह बज के पचपन मिनट तक, यानी कि रात को ग्यारह बज के पचपन मिनट तक। चॉइस लॉक कर सकते हो आप ट्वेंटी नाइन्थ को, जो कि तीन बजे से लेकर ग्यारह पचपन तक आप उसमें। तो वेरिफिकेशन जो यूनिवर्सिटीज़ और इंस्टीट्यूट के द्वारा आपके जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होंगे वो ट्वेंटी एट्थ ऑफ नवंबर से लेकर ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ नवंबर तक होंगे। इसका जो मॉपअप राउंड का जो रिजल्ट है वो अनाउंस होगा तीन दिसंबर को और रिपोर्टिंग आपको करनी है चार दिसंबर को। यहाँ इसके बीच में आपको एक ही दिन का टाइम दिया गया है क्योंकि तब तक आप सब लोग फ्लो में आ जाओगे। ठीक है, लास्ट और अंतिम जो राउंड होगा वो होगा स्ट्रे वैकेंसी राउंड। इसकी क्या-क्या क्वालिफिकेशन है वो मैं बता देता हूँ आपको कि यहाँ पर न्यू रजिस्ट्रेशन बिल्कुल भी नहीं होंगे। जो पुराने रजिस्ट्रेशन है जिनको सीट नहीं मिली है सिर्फ उन्हीं के लिए ये अवेलेबल होगा। और यहाँ पर चॉइस फिलिंग भी नहीं होगी, जब रजिस्ट्रेशन भी नहीं होगा तो चॉइस फिलिंग तो होगी ही नहीं ऑलरेडी। ठीक है, जो आपने ऑलरेडी चॉइस कर रखी है वही कॉलेज आपको मिल पाएंगी, इसके अलावा कॉलेज कुछ भी नहीं मिल पाएगी। ठीक है, इसकी जो सीट अलॉटमेंट हो जाएगी वो बारह से लेकर तेरह दिसंबर तक के दो दिन के बीच में आपको चॉइस फिलिंग मिल सॉरी सीट अलॉटमेंट मिल जाएगा। प्लस रिजल्ट जो है आपको चौदह दिसंबर को मिल जाएगा, प्लस रिपोर्टिंग आपको पंद्रह दिसंबर तक करनी होगी। इसके लिए स्ट्रे वैकेंसी जो राउंड होता है इसके लिए मैं आप, आपके लिए अलग से वीडियो बनाऊंगा, क्योंकि इसके लिए काफ़ी सारी स्टूडेंट्स को, काफ़ी सारे पेरेंट्स को इसके बारे में पता नहीं है, जो कि मैं आपको अलग से वीडियो बना दूंगा उसके लिए, ताकि आपको बहुत ज़्यादा हेल्प होगी उससे। ठीक है, तो I hope कि आपको ये समझ आया होगा। लेकिन अगर आपको समझ नहीं भी आया है तो भी आपको स्क्रीन के ऊपर जो आर्टिकल दिख रहा है उसको आप आराम से ध्यान से पढ़ लेना, आपको हर एक बात समझ आ जाएगी। और जो मैंने अच्छे से इसको बता भी दिया है तो I hope कि आपको ये सब कुछ समझ आया होगा। तो अगर आपको समझ आया है तो वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर ज़रूर से कर देना। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।